Pregnancy के दौरान दर्द महिलाओं के शरीर में बना ही रहता है। कभी ये दर्द बढ़ता है तो कभी कम भी होता है। लेकिन pregnancy के दौरान होने वाले इस दर्द से क्या आप ये पता लगा सकते हैं कि आपके गर्भ में एक लड़का है या लड़की है? अगर आपका जवाब है नहीं तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ कि कैसे आप इस दर्द से ये पता लगा पाएंगे कि आपके घर में एक लड़का पल रहा है या फिर एक लड़की पल रही है। तो जानने के लिए वीडियो को जरूर देखिएगा एंड तक। साथ ही चैनल पर नए हैं तो मेरे इस channel pregnancy care and advice को सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको बता दूं कि pregnancy के दौरान हार्मोनल चेंजेस गर्भवती महिलाओं के अंदर शुरू से ही इतने ज़्यादा होते हैं कि उनके शरीर पे कुछ ना कुछ परेशानी या फिर कुछ ना कुछ बदलाव बने ही रहते हैं। लेकिन अगर pregnancy के शुरुआती दौर से ही आपके शरीर में दर्द बना हुआ है, पेट में दर्द हो रहा है, पीठ में दर्द हो रहा है, सर में दर्द हो रहा है या फिर शरीर के अन्य अंगों में दर्द हो रहा है, तो इसका ये मतलब निकाला जाता है कि आपके गर्भ में एक लड़की पल रही है। लेकिन वहीं अगर pregnancy के अंतिम दौर तक भी आपको ये दर्द महसूस नहीं होता है, यानी कि आपके पेट में या फिर कमर में कोई भी दर्द नहीं है, लेकिन अगर आपकी pregnancy आगे बढ़ चुकी है, छः महीने, सात महीने और आठ महीने हो चुके हैं, आपको बहुत ज़्यादा दर्द महसूस नहीं होता है, ना ही पेट में ज़्यादा दर्द हो रहा है और ना ही आपकी कमर में ज़्यादा दर्द हो रहा है, लेकिन जब आपकी डिलीवरी का समय नज़दीक आता है उस दौरान ये दर्द काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, तो इसका ये मतलब निकाला जाता है कि आपके गर्भ में एक Baby Boy है, यानी कि होने वाला शिशु लड़का होने वाला है। तो वैसे तो आपको बता दूं कि ये जो भी दर्द है या फिर ये जो भी बदलाव हैं ये हार्मोन्स के चेंजेस की वजह से होते हैं, लेकिन हमारे बड़े बुजुर्ग इसे Baby Boy या फिर बेबी गर्ल से भी जोड़ा करते थे। तो दोस्तों, अब आप समझ ही गए होंगे कि pregnancy के छठवें महीने से पहले से अगर आपके पेट में या फिर कमर में काफ़ी तेज़ दर्द है तो इसका ये मतलब है कि आपके घर में एक लड़की है। वहीं अगर छठवें महीने के बाद आपको ये दर्द शुरू होता है, यानी कि नौवें महीने आते आते तक ये दर्द काफ़ी बढ़ जाता है, तो इसका ये मतलब है कि आपके घर में एक लड़का है। तो दोस्तों, वीडियो समाप्त करती हूँ। धन्यवाद।